दुनिया के दो सबसे बड़े अमीर टेस्ला के Elon Musk और फेसबुक के मार्क जुकरबर्ग के बीच में केज फाइट होने वाली है। यानी कि ये दोनों एक पिंजरे में बंद होकर मुक्केबाजी करने वाले हैं। पर क्या ये खबर सच्ची है? दरअसल हाल ही में Elon Musk ने एक ट्वीट करते हुए मार्क जुकरबर्ग को केज फाइट के लिए चैलेंज कर दिया, जिसके बाद मार्क जुकरबर्ग ने भी इसका जवाब देते हुए अपने INSTAGRAM स्टोरी में कहा, सेंड मी द लोकेशन. कई लोगों को यह मजाक लग रहा था, लेकिन अमेरिका के अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप के मालिक डाना व्हाइट ने न्यूज चैनल से कहा कि Elon Musk और मार्क जुकरबर्ग इस फाइट के लिए काफी सीरियस है। यही नहीं, इस फाइट से कमाए सारे पैसे चैरिटी में दान कर दिए जाएंगे। यह दुनिया की सबसे महंगी फाइट होने वाली है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि मार्क जुकरबर्ग एक अरबपति होने के साथ साथ जुजुत्सु मास्टर भी हैं। यही नहीं, Elon Musk भी फाइटिंग में उनकी वॉलरूस मूव के लिए जाने जाते हैं। अब देखना यह होगा कि मुकाबला कौन जीतेगा। वैसे गाइस, आप किसके सबसे बड़े फैन हैं? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। एक बार एक दुकानदार जो पांच रुपए की ब्रेड बेचता था, उसे ब्रेड की कीमत बढ़ानी थी, लेकिन बिना सरकार की परमिशन के कोई भी अपने दाम नहीं बढ़ा सकता था। इसीलिए वो दुकानदार एक सरकारी अधिकारी के पास पहुंचा और उसे बोला कि मुझे ब्रेड के दाम पांच रुपए से दस रुपए बढ़ाने हैं। उस अधिकारी ने बोला, नहीं नहीं भाई, तुम दस रुपए की जगह पर ब्रेड के दाम तीस रुपए कर दो। यह सुनकर खुश होकर निकल गया। लेकिन दूसरे दिन ही दुकान से सामान खरीदने वाले लोग एक ब्रेड की तीस रुपए की कीमत देखकर भड़क गए और सभी लोग उस सरकारी अधिकारी के पास गए और बोले, यह दुकानदार अत्याचार कर रहा है, एक ब्रेड तीस रुपए में बेच रहा है, हमें लूट रहा है। इस पर उस अधिकारी ने उस दुकानदार को बुलाया और कहा, यह मेरी जनता है, तू उन्हें भूखा नहीं मार सकता, इसलिए तुम कल से एक ब्रेड को आधे दाम में ही बेचोगे, ये मेरा आदेश है। ये सुनकर सारी जनता सरकार की तारीफ करने लगी और इसके बाद से पांच रुपए की ब्रेड पंद्रह रुपए में बिकने लगी। अब जनता भी खुश, दुकानदार भी खुश और सरकार भी खुश। इसे कहते हैं सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। वैसे गाइस, आपको अधिकारी का ये शातिर दिमाग वाला आइडिया कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। दरअसल ये वाकया Maharashtra के नागपुर में रहने वाले संजू भगत नाम के एक शख्स के साथ हुआ। बचपन से साधारण जीवन जी रहे संजू भगत का 20 साल की उम्र में अचानक से पेट फूलने लगा, जिसे देखकर लोग उन्हें प्रेग्नेंट आदमी कहते थे। पहली बार जब डॉक्टर्स ने संजू को देखा तो उन्हें लगा कि उसके पेट में ट्यूमर हो सकता है, जिसकी वजह से उसका पेट फूला हो सकता है। लेकिन जब डॉक्टर्स ने संजू के पेट का ऑपरेशन किया तो सभी डॉक्टर चकरा गए, क्योंकि ऑपरेशन के दौरान संजू के पेट से जुड़वा बच्चों के बॉडी पार्ट्स निकले। डॉक्टर्स के अनुसार यह एक रेयर केस है जिसे वैनिशिंग ट्विन सिंड्रोम कहा जाता है। डॉक्टर्स का कहना है कि संजू के पैदा होने से पहले से ही बॉडी पार्ट्स उनकी मां के पेट से संजू के पेट में चले गए थे। यही नहीं, धरती पर पांच लाख में से किसी एक के साथ ऐसा होता है। वैसे गाइस, आपको ये अजीब सी घटना कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।